हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome back to new good way. आज दोस्तों 8 जून 2022 और 8 जून 2022 से रिलेटेड जो भी Daily Current Affairs के Question बनते हैं इन्हें हम आज डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो 8 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 8 जून को विश्व महासागर दिवस रूप में मनाया जाता है। जो ये दिन है वो समुद्र के कचरे के कारण जो प्रदूषित हो रहे समुद्र हैं या महासागर है उनके महत्व को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है और जिसके कारण समुद्री जीवन है वो भी प्रभावित हो रहा है। इसी को मद्देनजर रखते हुए 8 जून को विश्व महासागर दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आज के वीडियो की आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे जो Telegram ग्रुप है वहां से इस वीडियो की पीडीएफ है वो प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं Question नंबर 1 से। और आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और इसका बेल आइकन है वह जरूर प्रेस करें ताकि Daily के जो वीडियो अपलोड कर रहा हूं मैं उनका नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। तो Question नंबर 1 है कि किस राज्य ने संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन में सर्वश्रेष्ठ परियोजना पुरस्कार है वो जीता है? तो आंसर दोस्तों मेघालय राज्य के द्वारा जीता गया है। जो मेघालय इन्होंने संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन में ये परियोजना पुरस्कार है सर्वश्रेष्ठ परियोजना ये जीता। और मेघालय ने ऑस्ट्रेलिया, चीन, अर्जेंटीना और तंजानिया की जो परियोजना है उनके साथ ये चुनाव है वो लड़ा था, जिसमें मेघालय को श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ परियोजना के रूप में घोषित किया गया है। तथा मेघ इस वर्ष है वो विजेता पुरस्कार जीतने वाली भारत की एकमात्र परियोजना है। मेघालय है तो मेघालय से रिलेटेड निम्न इंपॉर्टेंट फैक्ट और बनते हैं, जैसे मेघालय को असम है पुनर्गठन अधिनियम 1971 के अंतर्गत असम से अलग करके बनाया गया था। और मेघालय अंतर्राष्ट्रीय सीमा के द्वारा जो बांग्लादेश है उससे जुड़ा हुआ है। और मेघालय के प्रमुख जो राष्ट्रीय पार्क हैं, नो राष्ट्रीय पार्क नार्केक, राष्ट्रीय पार्क बालपक्रम राष्ट्रीय उद्यान, नोंगखेल वन्य जीव अभ्यारण्य, सिजू पक्षी अभ्यारण्य है। और मेघालय की जो प्रमुख नदियां हैं जैसे सिमसंग, मंदा, दरमिंग, रिंगे, गमोल और बुग्गी है। और आलू, चावल और मक्का है वो मेघालय की प्रमुख फसलें हैं। और मेघालय के जो मुख्य उद्योग है वो सीमेंट, लोहा और स्टील के हैं। अब मेघालय है तो ये पूर्वोत्तर भारत का एक राज्य है जिसको आप मैप में देख सकते हैं। और मेघालय शब्द का अर्थ है बादलों का घर। अब मेघालय तो मेघालय की राजधानी है दोस्तों शिलोंग। शिलोंग है वो मेघालय की राजधानी है। और मेघालय की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1970 को।
एक अप्रैल 1970 को इसकी स्थापना वो हुई थी। नेक्स्ट Question है Question नंबर टू कि क्रेडिट लिंक्ड सरकारी योजनाओं में शुरू किए गए जो नए राष्ट्रीय पोर्टल का नाम है वो क्या है? तो आंसर दोस्तों जन समर्थ पोर्टल। जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, इन्होंने जन समर्थ पोर्टल नाम से एक क्रेडिट लिंक जो सरकारी योजना है उनके लिए एक राष्ट्रीय पोर्टल है, इसको लॉन्च किया, जिसमें जन समर्थ पोर्टल है लाभार्थियों को ऋणदाताओं से जोड़ने के लिए एक सरकारी ऋण योजनाओं को जोड़ने वाला एक वन स्टॉप डिजिटल पोर्टल है और ये सरल डिजिटल प्रक्रियाओं के माध्यम से लोगों को सही सरकारी लाभ है वो प्रदान करता है। नेक्स्ट Question है Question नंबर थ्री कि फ्रेंच ओपन 2022 पुरुष एकल खिताब का विजेता वो कौन है? तो आंसर है दोस्तों ये राफेल नडाल इसके विजेता हैं। जो राफेल नडाल है जिनको आप पिक में देख सकते हैं, इन्होंने कैस्पर रूड को हराकर अपना जो चौदहवां फ्रेंच ओपन पुरुष एकल खिताब है वो जीतने के लिए फाइनल जो मैच है वो खेल जीता है। और इस जीत के साथ ही नडाल ने रोलैंड गैरोस में अपनी जो चौदहवीं चैंपियनशिप है और कुल मिलाकर बाईसवां जो ग्रैंड स्लैम खिताब है वो भी अपने नाम किया है। नेक्स्ट Question है Question नंबर फोर कि विश्व पर्यावरण दिवस है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, वह किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर दोस्तों ये पांच जून को मनाया जाता है। जो पर्यावरण के मुद्दों के बारे में आम लोगों को जागरूकता फैलाने हेतु ये दिवस है वो मनाया जाता है। और संयुक्त राष्ट्र संघ की तरफ से साल उन्नीस सौ बहत्तर में वैश्विक स्तर पर पर्यावरण प्रदूषण की समस्या और चिंता की वजह से विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की नींव वो रखी गई थी। और इसकी शुरुआत है वो स्वीडन की जो राजधानी है स्टॉकहोम, वहां पर हुई थी। और ये दुनिया का पहला पर्यावरण सम्मेलन है वो आयोजित वो किया गया था, जिसमें एक सौ उन्नीस देश हैं वो शामिल हुए थे। अब जून है तो जून मंथ से रिलेटेड निम्न इंपॉर्टेंट दिवस है वो और मनाए जाते हैं, जैसे एक जून को मनाया जाता है विश्व दुग्ध दिवस, माता पिता वैश्विक दिवस, और तीन जून को मनाया जाता है विश्व साइकिल दिवस, चार जून को मनाया जाता है आक्रमण के शिकार हुए मासूम बच्चों का एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस, और पांच जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस, और सात जून को मनाया जाता है विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, और आठ जून को मनाया जाता है विश्व महासागर दिवस दिवस के रूप में। नेक्स्ट Question है Question नंबर फाइव कि ये एक्स संप्रीति एक्स है वह भारत और किस देश के बीच एक संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास है? तो आंसर दोस्तों बांग्लादेश के साथ। जो भारत और बांग्लादेश के बीच में एक संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास है एक्स संप्रीति एक्स, जो द्विपक्षीय रक्षा सहयोग के हिस्से के रूप में बांग्लादेश है वहां पर यह शुरू हुआ था। और इस सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास का उद्देश्य ये है कि दोनों सेनाओं के बीच एक अंतःक्रियाशीलता और सहयोग की विशेषताओं को मजबूत करना, जिसमें भारतीय दल का प्रतिनिधित्व वह डोगरा रेजिमेंट की एक बटालियन है उसके द्वारा वो किया जा रहा है। अब बांग्लादेश है तो बांग्लादेश से रिलेटेड निम्न इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो और बनते हैं, जैसे तीस्ता नदी है वो सिक्किम के जेमू ग्लेशियर से निकलती है और बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी से मिलती है। और 12 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को भारत बांग्लादेश के बीच में फरक्का डैम के जल को लेकर एक बंटवारा या समझौता हुआ था। और भारत बांग्लादेश शिखर वार्ता के अंत में 19 मार्च उन्नीस सौ बहत्तर को भारत बांग्ला मैत्री और संधि पर हस्ताक्षर वो हुए थे। और भारत ने 6 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को बांग्लादेश को एक स्वतंत्र देश के तौर पर मान्यता वो दी थी। और उन्नीस सौ बासठ में जो फरक्का बैराज का निर्माण हुआ था, जो 1970 में 208 मिलियन डॉलर की लागत से पूरा हुआ था। और तीस्ता नदी है जो भारत में लगभग दो सौ पचानवे किलोमीटर के दायरे में बहती है, जिसमें 142 किलोमीटर वो पश्चिम बंगाल और 150 किलोमीटर सिक्किम में बहती है। और बांग्लादेश में तीस्ता नदी वो करीब 120 किलोमीटर के क्षेत्र में बहती है। और तीस्ता नदी है इसका प्रवाह भारत से बांग्लादेश की ओर है। बांग्लादेश है तो ये दक्षिण एशिया का एक राष्ट्र है जिसको आप मैप में देख सकते हैं। और इसकी जो सीमाएं हैं वो भारत, म्यांमार देशों से मिलती है और बांग्लादेश के दक्षिण में बंगाल की खाड़ी है। अब बांग्लादेश है तो बांग्लादेश की राजधानी है दोस्तों ढाका। और प्रेजेंट टाइम बांग्लादेश के राष्ट्रपति हैं अब्दुल हमीद और प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। और बांग्लादेश की मुद्रा है टाका। नेक्स्ट Question है Question नंबर सिक्स कि किस देश ने वैश्विक पहल जो lifestyle of sorry lifestyle for the environment movement launch किया है? तो आंसर दोस्तों ये भारत के द्वारा लॉन्च किया गया है। जो भारत के प्रेजेंट टाइम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इन्होंने विश्व पर्यावरण दिवस जो 5 जून को मनाया जाता है, इस दिवस के अवसर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एक वैश्विक पहल lifestyle for the environment, जिसको लाइफ से भी इंडिकेट किया जाता है, इसकी शुरुआत वो की थी। और लाइफ का विचार मूल से प्रधानमंत्री के द्वारा जो ग्लासगो में कोप 26 पार्टियों के जो 26वें संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन है उसके दौरान पेश किया गया था। और पर्यावरण के प्रति जागरूक जो जीवन शैली है वो अपनाने के लिए विचार और सुझावों को आमंत्रित करते हुए life global call for papers की शुरुआत है वो भी की गई है।
नेक्स्ट Question है Question नंबर सेवन कि किस देश ने अपने तियांगोंग अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मानव युक्त मिशन है वो लॉन्च किया है? तो आंसर दोस्तों चीन के द्वारा। जो चीन है इन्होंने अपने तीसरे मानव युक्त मिशन को अपने नए अंतरिक्ष स्टेशन के लिए एक सफलतापूर्वक लॉन्च किया है, जिसमें तीन अंतरिक्ष यात्रियों को छह महीने तक का जो कार्य है वो जारी रखने के लिए भेजा गया है। और चीन की मानव युक्त जो अंतरिक्ष एजेंसी है सी एम एस ए, इन्होंने भी घोषणा की है कि जो सेन जो है फोर्टीन वो अंतरिक्ष यान को लॉन्ग मार्च टू एफ रॉकेट के द्वारा लॉन्च वो किया जाएगा। अब चीन है तो ये एशियाई महाद्वीप के पूर्व में स्थित है, जिसको आप मैप में देख सकते हैं। और चीन की राजधानी है दोस्तों बीजिंग। और प्रेजेंट टाइम जो चीन के राष्ट्रपति हैं वो शी जिनपिंग और प्रधानमंत्री है ली कचियांग। और चीन है तो यहाँ की मुद्रा है युआन। नेक्स्ट Question है Question नंबर एट कि किस राज्य सरकार ने पेपर स्टाम्प की जगह है ई स्टाम्प शुरू करने का फैसला वो किया है? तो आंसर दोस्तों पंजाब सरकार के द्वारा किया गया है। जो पंजाब सरकार है इन्होंने राजस्व की होने वाली जो चोरी को रोकने के उद्देश्य से राज्य में कागजी स्टाम्प पेपर का चलन है वो समाप्त कर दिया और अब अलग-अलग कीमत के स्टाम्प पेपर है वो ई स्टाम्प के रूप में Computer प्रिंट आउट की ओर से उपलब्ध होंगे और ई स्टाम्प को किसी भी स्टाम्प विक्रेता या पंजाब सरकार के द्वारा अधिकृत बैंकों से प्राप्त किया जा सकेगा। अब पंजाब है तो पंजाब उत्तर पश्चिम भारत का एक राज्य है जिसको आप मैप में देख सकते हैं। और पंजाब का दूसरा भाग है पाकिस्तान में। और पंजाब की जो सीमाएं वो हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर से लगती है। और पंजाब के प्रेजेंट टाइम मुख्यमंत्री हैं भगवंत मान और राज्यपाल है बनवारी लाल पुरोहित। और पंजाब की स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। और पंजाब में टोटल जिले हैं तेईस। और यहाँ की राज्य भाषा है वो पंजाबी। और पंजाब की राजधानी है दोस्तों चंडीगढ़। नेक्स्ट Question है Question नंबर नाइन कि किसने आईएसएसएफ निशानेबाजी चैंपियनशिप में सिल्वर पदक वो जीता है? तो आंसर दोस्तों अंजुम मोदगिल ने जीता है। जो अंजुम मोदगिल है इन्होंने अजरबैजान के शक्कर जो शहर है बाकू में आयोजित हुआ था इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन, इस शूटिंग वर्ल्ड कप में सिल्वर मेडल है वो जीता है। और अंजुम ने 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन इवेंट में दूसरा स्थान है वो हासिल किया है। नेक्स्ट Question है Question नंबर टेन कि किस राज्य सरकार ने कॉलोनियों और सड़कों का नाम है वो बाबा साहेब अंबेडकर के नाम पर रखने का फैसला वो किया है? तो आंसर दोस्तों ये दिल्ली सरकार के द्वारा। जो दिल्ली सरकार है इन्होंने कॉलोनी और सड़कों का नाम है वो बाबा साहेब अंबेडकर पर रखने का फैसला वो किया है। और दिल्ली सरकार ने कॉलोनी और गलियों के नाम से हरिजन शब्द की जगह उनका नाम बाबा साहेब अंबेडकर के नाम पर रखने की तैयारी की है। जो समाज कल्याण मंत्री हैं राजेंद्र पाल गौतम, इन्होंने दिल्ली सरकार की जो सभी सड़क और कॉलोनियों का नाम है वो हरिजन से बदलकर डॉक्टर अंबेडकर के नाम पर रखने का प्रस्ताव है वो किया है। और आज का नेक्स्ट और लास्ट Question है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि केंद्र सरकार ने वित्तीय वर्ष 21-22 के लिए कर्मचारी भविष्य निधि जमा पर कितने प्रतिशत दर को मंजूरी दी है? तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और पीछे के वीडियो में भी आपको एक Question दिया था कि किस टीम ने पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 है वो जीता है, तो इसका आंसर था दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, दक्षिण कोरिया है। इन्होंने ये खिताब है वो जीता है। जो दक्षिण कोरिया इन्होंने पहली हीरो एशिया कप ट्रॉफी में मलेशिया की उम्मीदों को धराशायी किया है और उनको जीबी के स्पोर्ट एरिना में रोमांचक 2.1 से अंतिम जीत के साथ सर्वोच्च शासन है वो किया है दक्षिण कोरिया के द्वारा। चलो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर जरूर करें। Thank you all of you.